उत्तरदाई केवल गांधी जी थे। मुझे ये पता था कि हत्या के बाद लोगों के विचार मेरे विशे में बदल जाएंगे। समाज में मेरा जितना अदर है वो नश्ठ हो जाएगा। मैं जानता था कि समाचार पत्र बुरी तरह मेरे निंदा करेंगे। किन्तु मैं नहीं जानता था कि अगबार इतने पतित हो जाएंगे कि सत्य का गला घोड देंगे। समाचार पत्रों ने कभी निश्पक्षता से नहीं लिखा। यदि वे देश के हित का अधिक ध्यान रखते और एक मनुष्य की व्यक्तिकत इच्छाओं को कम ध्यान देते तो देश के नेता पकिस्तान स्विकार न करते। समाचार पत्रों की ये निथी थी कि लीडरों की गल्तियों को प्रकट न होने दिया जाए। देश का विभाजन इससे सरल हो गया। ऐसे भरष्ट समाचार पत्रों के डर से मैंने अपने निष्चे की दुड़ता को विचलित नहीं होने दिया। कुछ लोग कहते हैं कि यदि पाकिस्तान न बनता तो आजादी न मिलती। मैं इस विचार को ठीक नहीं मानता। लीडरों ने अपने पाफ को छिपाने के लिए ये बहाना बनाया है। गांदी वादी कहते हैं कि उन्होंने अपनी शक्ति से स्वराज जब पाया। यदि उन्होंने अपनी शक्ति से स्वराज लिया है तो उन्होंने हारे हुए अंग्रेजों को पाकिस्तान की शर्त क्यों रखनी दी और शक्ति से क्यों नरोका मेरे विचार से महात्मा और उनके अनुयाईयों की एक ही पॉलिसी रही और वो ये कि पहले यवनों की मांग पर विरोध दर्शाना फिर हिचक दिखाना और अंत में आत्म समर्पन कर देना इसी प्रकार पाकिस्तान की रूप रेखा स्विकार कर ली गई 15 अगस 1947 को छलप पुरवक पाकिस्तान स्विकार कर लिया गया पंजाब, बंगाल, सिमा प्रांत और सिंद के हिंदूं का कोई विचार नहीं किया गया देश के टुकड़े करके एक मज़वी धर्मनिष्ठित मुस्लिम राज्य बना दिया गया मुसल्मानों को अपने अराष्ट्रिय कार्यों का फ़ल पाकिस्तान के रूप में मिल गया गांधिवादी नेताओं ने उन लोगों को देश्चत द्रोही, सांप्रदाई कहे कर पुकारा जिनोंने पाकिस्तान का विरोध किया था और पाकिस्तान स्वयम स्विकार करके जिना के सब बात मानगा। इस दुरघटना से मेरे मन के शांती भंग होगा। अंधिवादी कहते रहे कि हिंदों को पाकिस्तान से नहीं आना चाहिए और वही रहना चाहिए। इस प्रकार हिंदू मुसल्मानों के चंगुल में फस गए और विकट विपत्यों के शिकार हुए। जब मुझे इन घटनाओं की याद आती है तो मैं काप उठ्था हूँ। उस निकाले गए। उनको पशों के भांती बेचा गया। लाखो हिंदूं को धर्म बचा कर भागना प्राए। 40 मिल लंबा हिंदू निराश्रितों का जत्था हिंदुस्तान की और आ रहा था। हिंदुस्तान शासन इस भयानक गृत्य का कैसे भयानक निवारन करता था। उन निराश्रितों को वायू यान से रोटिया फिक। भारत सरकार पाकिस्तान से अत्याचार रोकने के लिए अनरोध करती या धंकी देती कि यदि पाकिस्तान में अत्याचार बंद नहीं हुआ तो भारत में भी मुसल्मानों की बुरी दशा होगी तो इतने अत्याचार नहोते भारत सरकार गांधी जी के इशारों पर चलती थी और उसके नीती कुछ और ही थी यदि पाकिस्तान के हिंदों की रक्षा के लिए समाचार पत्र कुछ लिख देते थे तो ये अर्थ लिया जाता था कि वे हिंदु मुसल्मान में मतभेत फैलाने का प्रैत्न कर रहे हैं जमानत मांगी जाने लगी मुझे भी अनेक नोटिस मिले और सोला हजार रुपे की सुरक्षित निधि तक मांगी गई श्री मौरार जी देशाई के न्यायाले बयान के अनुसार ऐसी नौसो घटनाएं हुई इतना ही नहीं जब प्रैस प्रतिनिधी मंडल मौरार जी से मिलने गया तो उन्होंने उनकी एक न सुनी इस प्रकार मुझे आशा न रही कि गांधिवादी कॉंग्रेस सरकार पर शांतिमे ढंग से दबाव डाला जा सकता है जब इस प्रकार की घटनाएं हो रही थी तब पाकिस्तान या मुसल्मानों के विरध गांधी जी ने एक भी शब्द नहीं कहा हिंदु जातिया और सौस्कृति को मिटाने के लिए मुसल्मानों ने जो अत्याचार किये उनका मूल कारण गांधी है यदि भारत की राजनिती को भली भाति समाला जाता तो ऐसा हिंदु संभार कभी न होता जैसा अब हुआ और जिसका उधारण इतिहास में कही नहीं मिलता सबसे महत्वपुर्ण बात ये है कि मुसल्मानों से सम्मंद रखने वाली समस्याओं में गांधी जी ने कभी जनता के विचारों की ओर ध्यान नहीं दिया गांधी जी की अहिउसा की आड में इतना रक्तपात हो चुका था कि जनता पाकिस्तान के पक्ष में किसी भी विचार का स्वागत करने के लिए तैयार न थी स्पष्ट था कि जब तक पाकिस्तान में धर्मान्द मुसल्मान राज्य है तब तक भारत में शांती नहीं हो सकती फिर भी गांधी जी इस प्रकार का प्रचार कर रहे थे और इस तरह के विचार पाकिस्तान के पक्ष में फैला रहे थे जैसा कर सकने में कोई कट्टर लिगी नेता भी सफल न हो पाता इनी दिनों में उन्होंने आमरन अंशन की घोशना करते हुए जो शर्ते रखी वे सब भी केवल हिंदों के विरुध और मुसल्मानों के पक्ष में थी गांधी जी के अंशन की जो शर्ते थी उनमें पहली ये थी कि दिल्ली की मस्जिदों में रह रहे हिंदू शर्णार्थियों को बाहर निकाला जाए और मस्जिदे मुसल्मानों को सौप दी जाए गांधी जी ने अपनी शर्थ सरकार और अन्य नेताओं को अंशन की धमकी दे कर स्विकार कराई जिस दिन ये घटना हुई उस दिन मैं दिल्ली में था मैंने देखा कि किस प्रकार गांधी जी की जित को पुरा किया गया वे शित के दिन भे गांधी जी ने अंशन खोला उस दिन वर्षा हो रही थी ऐसी असाधरन सर्दी और वर्षा में अच्छे स्थानों पर रहने वाले लोग भी काप रहे थी उस समय निराश्रे शरनार्थियों के कुटूmb के कुटूmb मस्रिदों से सर्दी के मारे कापते हुए निकाले गए उनकी रक्षा का कोई प्रबंद नहीं किया गया कुछ शरनार्थी जो कुटूmb और श्रीयों सहित बिरला हाउस गए और उन्होंने नारे लगाए गांधी जी हमें स्थान दो उस भव्य भवन में रहने वाले गांधी तक उन निराश्रदों की आवाज नहीं पहुंच सके मैंने ये दुश्य अपने आँखों से देखा जिसे देखकर कठोर से कठोर व्यक्ति का रिधय भी पिखल जाता मेरे मस्तिष्क में इससे अनेक विचाराने लगे मैंने सोचा कि क्या शरणार्थियों ने प्रसन्नता से इन मस्जिदों में डेले डाली थे नहीं नहीं गांधी को भी उन स्थितियों का पूरा पता था जिनसे बात देहोकर उन्हें अपने घर छोड़कर इन मस्जिदों के शरण लेनी पड़ी पाकिस्तान में एक भी मंदिर या गुरुद्वारा सुरक्षित नहीं रहा शरणार्थियों ने अपनी आखों से देखा था कि किस प्रकार मुसल्मानों ने केवल हिंदु मंदिरों और गुरुद्वारों को अपवित्र किया जो हिंदु शरणार्थी दिल्ली शरण लेने के लिए आये थे उन्हें यहां कोई स्थान नहीं मिला इसमें अश्चर की क्या बात है जदि उन लोगों ने पेड़ों के नीचे और गली कुचों में न पड़े रहकर पंजाब में बीती हुई दुरगटनाओं को स्मरण करके दिल्ली की वेर्थपड़ी मस्जिदों में शरण ले मेरे विचार में इस प्रकार मस्जिद मानवता की भलाई के लिए काम आ रही थी गांदी जी ने निश्चे किया कि मस्जिदों को खली कराये जाए वहां उनके रहने का दुसरा प्रबंदक क्यों नहीं कराया उन्होंने पाकिस्तान के मंदिर हिंदों को सौपने की मांग क्यों नहीं की जिससे पता चलता कि गांधी वस्तुता अहुंसा के पूजारी है हिंदु-मुस्लिम एकता के इच्छुक है और उनमें निश्पक्ष आत्मशक्ती है गांधी ने पूरी चलाकी की और अपने अंशन को खोलने के लिए पाकिस्तान के लिए एक भी शर्थ न रखी यदि वे रखते तो संसार देखता कि गांधी जी अंशन करते हुए स्वर्ग सिधार जाते और पाकिस्तान के एक भी मुसल्मान को लेश मात्र दुख न होता उन्होंने अपने अन्भों से देख लिया था कि उनके वरत का जिना पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता और लीग उनकी आत्मशक्ति की परवान नहीं करती अंत में ये कहना अनुचित न होगा कि गांधी के फूल याने अस्थी भारत और विदेशों की बहुत सी नदियों में बहाए गए परन्तु ये अस्थी पाकिस्तान की सिंधु नदी में नहीं बहाई जा सकी इस संबन्द में पाकिस्तान में भारत के राजदूद श्रीयूत श्रीप्रकाश जी का प्रैत्न निश्फल रहा अब 55 करोड रुपयों की बात लीजिए उपप्रधान मंत्री का निवेदन देखिए गांधी जी ने स्वयम कहा है कि किसी गवर्मेंट से उसका निर्णे बदलवाना कठिन हो जाता है लेकिन भारत सरकार ने गांधी जी के अन्शन के कारण पाकिस्तान को 55 करोड रुपय न देने का अपना निर्णे बदल दिया गांधी जी का 21 जनवरी 1948 का प्रार्थना प्रवचन देखिए सरकार ने 55 करोड रुपय न देने का निर्णे जन्ता के प्रतिनिदी होने के नाते किया था लेकिन गांधी जी के अन्शन ने इस निर्णे को बदल दिया तब मुझे ये ग्यात हुआ कि गांधी जी की पाकिस्तान परस्ती के आगे जन्ता के मत का कोई महत्व नहीं है अपने प्रतिवृत्य के पहले खंड के प्रुष्ठ 143 पर नयमुर्थी कपूर ने उस समय वृत्य पत्रों में छपी प्रक्रिया का एक उधारन दिया है अनुच्छेद 12A 45 इस प्रकार है बंबई के साप्ताहिक नेशनल गारडियन ने अपने 17 जन्वरी 1947 के अंक में नेरू शासन से हिंदुस्तान की घोर वंचना पाकिस्तान धौस से जो पान सका वो गांधी जी के हक्टाग्रह से पा सका इस शिर्षक के नीचे दिया था अपने राष्ट्रिय जनों का जिससे नरसंवार होगा वो पैसे देने का कुरत्य हम नहीं करेंगे ऐसी गर्जना चल रही थी और सरदार वल्लब भाई के धौस को और दबाव में भीक नहीं डालेंगे ऐसे वीरत्व के शब्द सुनने में आते थे इतने में ही गांधी ने अंशन करके पाकिस्तान को करोड़ों रुपे देने को नहरु शासन को बाध्य किया पच्पन करोड़ प्रदान की स्विकृति से लोग कैसे प्रक्षुद थे इसका ये उधारन है मुसल्मानों ने स्वतंत्रता अंदोलन का विरूत किया इसलिए पाकिस्तान बना जिनोंने पाकिस्तान का पक्ष लिया उनको पाँचवे स्थम्भी कहा गया है उनकी निंदा की गई है परंतु मेरी दुष्टी में गांदी जी ने पाकिस्तान का पक्ष सबसे अधिक लिया और कोई शक्ती उनको रोक नहीं सके इस खिती में हिंदूं को मुसल्मानों के अत्याचारों से बचाने का एक ही उपाय था कि गांधी का अंत कर दिया जाए गांधी जी राश्टर पिता के नाम से पुकारे जाते हैं जो अत्यंत सम्मान का पद है पर वे पिता का करतव पालन करने में असफल रहे उन्होंने तो बड़ी निर्दैता से राश्टर के दो टुकड़े कर दिये यदि वे सच्ची आत्मा से पाकिस्तान का विरोध करते तो लीग कभी भी इतनी सुधुड़ता से ये मांग न रख पाती और अंग्रेज पूर्ण प्रहत्न करके भी इसे न बना पाते देश की जनता पाकिस्तान बनाने की घोर विरोधी थी पर गांधी जी ने जनता को धोका दिया और मुसलमानों के पाकिस्तान का पिता सिध्ध किया है इसलिए मैंने भारत माता का एक पुत्र होने के नाते अपना करतव्य समझा के ऐसे व्यक्ति का अंत कर दिया जाए जिसको कहा तो जा रहा है राष्ट्र पिता किन्तु जिसने मात्र भूमी का विभाजन करने में सरवाधिक हाथ बटाया है हैदरावाद की समस्या का भई यही इतियास है निजाम के मंत्रियों एवं रजाकारों ने जो अत्याचार हिंदों पर किये उनका वरणन करने की अवश्चक्ता नहीं है वहाँ के प्रधान मंत्री लायक अली जनवरी 1948 के अंतिम सप्ता में गांधी जीसे मिले थे शिग्र ही पता लग गया कि गांधी जी का व्यवहार इस विशे में भी विचित्र है जिस प्रकार उन्होंने सुरावर्दी को अपनाया था उसी प्रकार कासिम रिजवी को भी दत्तक पुत्र समझ कर व्यवहार करेंगे ये बिल्कुल स्पष्ट था जब तक गांधी जी जीवित थे तब तक सरकार हैदराबाद के विरुध कुछ न कर सकी यद भी वो पूर्ण अधिकार और शक्ति संपन न थी यदि गांधी जी के जीवन में ही भारस सरकार हैदराबाद में सेना या पुलिस की कोई कारवाई करने का निश्चे करती तो गांधी जी हिंदु मुस्लिम एक्ता के नाम पर सरकार को अपने निश्चे बदलने पर बाध्य कर देते जिस प्रकार 55 करोड रुपया पाकिस्तान को न देने का निरने वापिस लेना पड़ा था जब गांधी जी अन्शन ठान लेते तो उनको बचाने के लिए सरकार को उनकी इच्छा नुसार चलना पड़ता गांधी जी के अहयुसा सिधान्त के अनुसार हमें अत्याचार सहन करते जाना चाहिए और शस्त्र या शारिरिक शक्ति से प्रतिकार नहीं करना चाहिए गांदी जी की अहिंसा उस सिव्व की अहिंसा है जो उस समय अहिंसा का पुजारी हो जाता है जब वो सहस्तरो गायों को खापी कर ठक जाता है कानपूर में गनेश शंकर विद्यार्थी को मुसल्मानों ने निर्दैता से मार दिया था गांधी जी उनका उधारन देकर कहते थे कि इस प्रकार अहुंसा पर चल कर अपना बलिदान कर देना चाहिए मेरा विश्वास है ये अहुंसा यानि नपुल सकत्व देश को नश्ट कर देगी और पाकिस्तान भारत पर अधिपत्य जमा लेगा मुझे स्पष्ट दिखाई देता था कि यदि मैं गांधी जी का वध करूँगा तो मैं जड़ मुल्क से नश्ट कर दिया जाऊंगा लोग मुझ से घृणा करेंगे मेरा सम्मान जो मुझे प्राणों से अधिक प्री है नश्ट हो जाएगा किन्तु साथ में मैं ये भी जानता था कि गांधी जी सदा के लिए विदा हो जाएंगे तो देश की राजनिती में शस्त्र प्रयोग और प्रतिकारात्मक कारवाही को स्थान मिलेगा देश शक्तिशाली होगा मैं अवश्य मरूंगा किन्तु देश अक्त्याचारों से मुक्त होगा सब मुझे मूर्ख कहेंगे पर देश ऐसे मार्क पर चलेगा जो उचित होगा यही सोचकर मैंने गांधी जी का अंत करने की ठानी मैंने अपना निरने किसी को नहीं बताया 30 जनवरी 1948 के दिन मैंने गांधी जी का वध किया मैंने पास कहने को और कुछ नहीं है यदि देश भक्ती पाप है तो मैं पाप मानता हूँ मैंने पाप किया है यदि प्रशंसनी है तो मैं अपने आपको उस प्रशंसा का अधिकारी समझता हूँ मुझे विश्वास है यदि मनिशों द्वारा स्थापित न्याले से उपर कोई और न्याले होगा तो उसमें मेरे कार्य को अपराध नहीं समझा जाएगा मैंने देश और जाती की भलाई के लिए ये काम किया है मैंने उस व्यक्ति पर गोली चलाई जिसकी नीती से हिंदूं पर घोर संकट आये और हिंदू नश्ट होए वास्तों में मेरे जीवन का उसी समय अंत हो गया था जब गांधी जी पर गोली चलाई थी उसके पश्चात मैं अनासक्त जीवन बिता रहा हूँ मेरे लिए संतोष का विशे है कि मुझे कोई पश्चाताप नहीं है हैदराबाद की समस्या में अकारण देर हो रही थी सरकार ने गांधी जी के मुर्त्यू के बाद शस्त्र शक्ति से इस समस्या को ठीक रूप से सुलजा दिया है भारत की अधुनिक राजनीती और सरकार अभी तक तो ठीक प्रकार से चलती हुई जान पड़ रही है ग्रह मंत्री ने कहा है कि देश के पास प्रचूर युद्ध सामगरी होनी चाहिए ऐसा विजार प्रकट करते हुए उन्हें ने ये नहीं कहा कि वे गांधी जी के सिधानतों पर चल कर ये सब कुछ करेंगे यदि वे ऐसा कहें तो केवल अपने मन के संतोष के लिए कहेंगे ये याद रखना चाहिए कि यदि आधुनिक शस्त्रों का प्रयोग करके ये कहा जाए कि गांधी जी के एउसा सिधान्त पर चला जा रहा है तो हिटलर, मुसोलिनी, चर्चिल या रुजवेल्ड के देश रक्षा के धंग और गांधी जी के एउसा सिधान्त में कोई भेद नहीं रह जाएगा मैं यह मानने को तयार हूँ कि गांधी जी ने देश के लिए बहुत कष्ट उठाए उन्होंने जन्ता में जागुर्टी पैदा की उन्होंने स्वार्थवश कुछ नहीं किया परंतु दुख ये है कि वे इतने इमानदर नहीं थे कि अहिउसा के हार को स्विकार कर ले दे मैंने दूसरे भारती देश भक्तों और नेताओं के भी चरित्र पड़े है जिन्होंने गांधी जी से अधिक बलिदान किये है कुछ भी हो गांधी जी ने देश की जो सेवा की है उसके लिए मैं उनका आदर करता हूँ उन पर गोली चलाने के पूर्व मैं उनके सम्मान में इसलिए नतमस्तक हुआ था किन्तु जन्ता को धोका देकर पुझ मात्र भुमी के विभाजन का अधिकार किसी बड़े से बड़े महात्मा को नहीं है गांधी जी ने देश को चल कर देश के टुकडे किये क्योंकि ऐसा न्यायले या कानुन नहीं था जिसके आधार पर ऐसे अपराधी को दंड दिया जा सकता इसलिए मैंने गांधी को गोली मारी उनको दंड देने का केवल यही एक तरिकार रह गया था यदि मैं यह न करता तो मेरे लिए अच्छा ही होता परंतु स्थिती बहुत खराब हो गई थी और मेरे रिधे में इतना अधिक शोब था कि मैंने सोचा कि गांधी जी को स्वाभाविक मृत्यू से नहीं मरने देना चाहिए संसार को पता लग जाए कि इस व्यक्ति ने अन्याय पुर्वक राष्ट्र के साथ चल करके भयानक रूप से देश के एक संप्रदाय का जो पक्ष लिया है उसका दंड भोगना पड़ा मैंने इस समस्या का अंत इसी प्रकार करना चाहा क्योंकि इसी से लाखों निर्दोष हिंदूं का जीवन बच सकता था गांधी जी की जो अहम मई प्रवरुत्ती इस पवित्र भूमी के पुत्रों के लिए घातक सिद्ध होई उसके लिए भगवान उन्हें क्षमा करे मेरी न किसी से कोई शत्रुता है न किसी के प्रती कोई दुरभावना ये मैं अवश्च कहता हूं कि इस सरकार के लिए मेरे रिधय में कोई आदर न था क्योंकि ये अनुचित रूप से देश के शत्रों के हाथ मजबुत कर रही थी मैं देख रहा था कि ये नीतिक गांधी के कारण थी अब ऐसे व्यक्तिक अंत हो जाने के बाद वो राष्ट्र निर्मान की योजनाओं पर कार्य करने की लिए स्वतंत्र है किन्तु मुझे ये कहते दुख होता है कि प्रधान मंत्री नहरू के भाषणों और कार्यों में बड़ा अंतर है वे धर्म निर्पिक्षिता के आधार पर राष्ट्र निर्मान की बाते करते हैं जबकि उन्होंने स्वयम पाकिस्तान को धार्मिक आधार पर स्विकार किया है उन्हें सोचना चाहिए था कि सामप्रदाइक आधार पर बनाया हुआ पाकिस्तान भारत के लिए लाबधायक न होगा फिर भी सब कुछ सोचने के पश्चात मेरे रुधय ने कहा कि गांधी जी के विरुध काम करना चाहिए किसे ने मुझे पर इस संबंध में कोई दबाउन नहीं डाला और नहीं कोई डाल सकता था आप मेरी इस भावना को जिस प्रकार देखना चाहे देखे और इस भावना के परणाम स्वरुप मेरे के हुए इस कार्य को देखकर जो दंड उचित समझे दे इस विशे में कुछ कहने के मेरी इच्छा नहीं है मैं किसी प्रकार की दया नहीं चाहता मैं ये भी नहीं चाहता कि मेरी और से कोई दया की याचना करे इस अभियोग में बहुत से मनुश्यों को मेरे साथ इस अपराध में ले लिया है उन पर आरोप है कि उन्होंने शडियंतर रचा इस विशे में मैं पहले ही कह चुका हूँ कि इस कार्य में मेरा कोई साथी नहीं था स्वयम मैं और केवल मैं ही इसका उत्तरदाई हूँ यदि दूसरे लोग इसी दोश के लिए नहीं खड़े किये जाते तो मैं अपने लिए बचाव भी न करता न्यायलाय को मालूम है कि 30 जनवरी 1948 के कृत्य से सम्मंदित साक्षिदारों की परिपरिक्षा याने क्रॉस एग्जामिनेशन न ली जाए ऐसी मेरी इच्छा थी और मेरे विधिग्यों को भी मेरा वैसा अगरह रहा था इससे मैं अपने लिए बचाव नहीं कर रहा ये स्पष्ट होगा मैं इस बात को पहले ही बता चुका हूँ कि बीश जनवरी को मैं शांति में प्रदर्शन के पक्ष में न था अपने सिधांतों का पचार करने के लिए ये उपाय मुझे गर्थ परतित होता था फिर भी मैंने प्रार्थना सभा में होने वाले उस प्रदर्शन में सम्मिलित होना स्वीकार कर लिया यदि भी इसमें सम्मिलित होने की मेरी अंतरी किछांग न थी दैवयोक से मैं उसमें सम्मिलित न हो सका और किसी कारण से जब ये प्रैत्न सफल भी नहीं हुआ तब मुझे बड़ी निराशा हुई आपते और अन्य लोगों ने पुना, बंबई, ग्वालियर में स्वयों सेवोकों के लिए जो परिश्रम किया था उसका कुछ भी फल नहीं निकला तब गांधी जी के वध के अतिरिक्त मेरे लिए दुसरा मार्ग नहीं रह गया था इनी विचारों में खोया हुआ जब मैं दिल्ली के शरणार्थी कैम में घुम रहा था तो मुझे एक फोटोग्राफर मिला, जिसकी कमर में कैमेरा लटक रहा था उसने मुझे फोटो उतरवाने के लिए कहा, वो शरणार्थी ही प्रतित होता था मैंने फोटो खिच्वा लिया, जिस समय में स्टेशन पर आया, मैंने आप्टे को दो पत्र लिखे, जिसमें अपनी मानसिक दशा का वरणन किया और अपने फोटो भी भेज दिये नानारों अप्टे से प्रेश और पत्र के ख्षेत्र में मुझसे घनिष्ठ सम्मंद थे उन्हें मैंने एक पत्र व्यक्तिकत पते पर भेजा, और दूसरा हिंदु राष्टर कार्या लेके पते पर अंत में मैं ये कहना चाहता हूँ, कि जो वक्तेवे मैंने दिया है, वो सत्य और शुद्ध है प्रत्यक बाद संदर्व ग्रंधों को देख कर तैयार की गई है मैंने सरकारी समाचार पत्र, इंडियन एर बुक, कॉंग्रेस का इतिहास, गांधी जी की आत्म कथा समय समय पर प्रकाशिक कॉंग्रेस के बुलेटिन, यंग इंडिया और हरिजन की फाइले और गांधी जी की प्रार्थना सभा के भाशनों से ये वक्तव्य तयार करने में सहायता लिया है मैंने ये लंबा वक्तव इसलिए नहीं दिया है कि लोग मेरे कार्य को सरा है बलके इसलिए दिया है कि लोग मेरे विचारों को भली भाती जान जाए और किसी के मस्तिश्क में मेरे विशे में कोई भ्रांत धारना नर है भगवान करे हमारा देश फिर अखंड हो और जनता उन विचारों का त्याग करे जो अत्याचारी के आगे जुकने की प्रेरणा देते हैं भगवान से यही मेरी अंतिम प्रार्थना है मेरा वक्तव्य अब समाप्त हो चुका है आपने इसे ध्यान से सुना और सुविधाएं दी उसके लिए मैं कुर्तग्य हूँ जिनों ने इस बड़े अभियोग में मुझे कानुनी सहायता दी और जो पुलिस ओफिसर इस अभियोग से सम्मंदित है उनके प्रती मेरे रुधे में कोई दुर्भावना नहीं है मैं उनके सद व्यभार के लिए उनका भी कुर्तग्य हूँ जेल के अफिसरों को भी धन्यवाद उन्होंने मेरे साथ बहुत अच्छा व्यभार किया है ये सत्य है कि मैंने तीन चार सोन लोगों के बीच दिन के समय गांधी पर गोलियां चलाई मैंने भागने का कोई प्रैत्न नहीं किया वास्तों में भागने का विचार मेरे मस्तिश्क में आया ही नहीं मैंने अपने उपर गोली चलाने का प्रैत्न भी नहीं किया विचारों को खुले न्यायले में प्रकट करना चाहता था अलोचनाओं के बावजूद भी मैंने जो कुरुत्य किया उसके नैतिक पक्ष पर मेरी आत्मा कभी विचलित नहीं हुई मुझे किंचित भी संदेग नहीं कि भविष्य में सच्चाई और इमानदारी से इतिहास के इस अध्याय को इतिहासकार लिखेंगे तो वे मेरे कालियों और उसके परणाम का सही मुल्यांकन करेंगे अखंड भारत अमर रहे वंदे मातरं दिल्ली आठ नवंबर 1948 नतुराम विनायक गोड़से अभियुक्त क्रमांक एक